मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि मैं result के बारे में ना सोचूँ मैं इस बात में believe करता हूँ कि process ज़ादा important है क्योंकि process की वज़े से आपको result मिलता है तो हमें make sure करना पड़ता है कि जो process है हमारा you know, let's say हमने identify किया है कि यह हमारा target है so एक long term goal होता है, एक mid term goal होता है but हमारे लिए सबसे important होता है जो एक immediate goal होता है you know that short term planning and हमने किस तरीके से planning की है हमने किस तरीके से उस plan को execute करने की कोशिश की है result के बारे में सोचने से आपको result नहीं मिलता है आप जब जो controllable चीजे हैं उसके बारे में जादा ध्यान देते हो छोटी चीजों में जादा ध्यान देते हो तो more often than not आपको जो result मिलता है वो आपके favor में मिलता है